नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर भाववधी भाटिया और आज हम राजी दिख्षितिक का एक और व्याख्यान समझने जा रहे हैं यह बहुत ही इंपोर्टन्ट व्याख्यान है क्योंकि इसके इंदर जो चल्चा कीगी है वो बेसिकली एक तो वजन कम करना आप पा आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे और बागवटी जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना प्रिविंशन इस बेटर देन क्योर आज के सूत्रों को थोड़ा ज़्यादा ध्यान से सुनें आज से जो शुरू हो रहा है वो फंक्शनल पार्ट है इस फंक्शनल पार्ट में सबसे पहला सूत्र बागवटी जी का वो कई बार ये लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तुका नहीं है खाने को पचाना महत्तुका है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रस में से मास मज़ा रक्त मल मूतर वीर मेद ये सब बनेगा आस्तियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए बोजन अंते में बोजन के अंत में, बोजन अंते विशमबारी, विश, समस्ते हैं आप जहर, जहर जैसा, क्या है पानी, सूत्र उत्नाई है, समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारण दूगा ताकि आप जल्दी पानी, पता कर पाएं। बागवट्टी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्य उस्थान पेट है इसमें एक स्थान होता है पेट के अंदर नाभी लेफ्ट साइड में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रखा हुआ है इस स्थान को कहते है जठर संस्कृत में कहते हैं जठर हिंदी में कहते हैं आम आशा है अंग्रेजी में चाहें तो एपिगेस्टर कब बागवट्टी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है जठर अगनी जठर अगनी और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं पहले जठर में ही जाता है। ये है महत्तु की बादु आपने रोटी का पहला टुकड़ा मुह में डाला और जैसे ही टुकड़े को चबाना शुरू किया, लार बनना शुरू हुआ तुरंत अगनी प्रदीप थो जाती है। पहले ही टुकड़े में। तो ये अगनी प्रदी अब ये अगनी भोजन को पचा रही है और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पी लिया गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शांत हो जाएगे अगनी का पानी से मेल नहीं है दुश्मनी है तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है अब लोटा भरके पी लेते हैं, कई-कई लोग तो भोजन से ज़्यादा पानी पी लेते हैं, तो फिर बागमट्ट जी कहते हैं, भोजन पचेगा नहीं, वो सड़ेगा, वो कहते हैं कि भोजन अगर सड़ना शुरू हुआ तो सबसे पहले, सबसे पहले, गैस बनेगी, वायू बन आइंगे, सिर में दर्द होगा, पीठ में भी दर्द हो सकता है, हिरदा इस्थान पर भेंकर दर्द हो सकता है, कई बार तो इतना दर्द होता है, कि आपको लगेगा कि हरटटेक आ गया, लेकिन वो वायू का दर्द है, हरटटेक नहीं, और ये जो वायू बनी, भोजन के स ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर पेप्टिक अलसर बवासीर मोडवयाद भगंदर और अंत का एक रोग है कैंसर करकरो मनें एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते हैं और बाद में बागबटी जी कहते हैं वो भी बता देता हूँ वो दूर का सुत्रे लेकिन यहीं पर ले आता हूँ उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल शूर ने रहता है आप जानते हैं शर कॉलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दैं उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सर रहा है तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हर्टेटेक भी आएगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एदम कड़क हो जाएएंग कि पानी कब पीना तो बागवटे जी कहते हैं कि कम से कम डेड़ घंटे के बाद पानी पीओ अब ये जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है ये क्या है ये बागवटे जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठरिस्थान में देड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है देड़ घंटे तक और एक से देड़ घंटे का वो बताया है तो अलग अलग छेत्र के हिसाब से अब मान लिजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई घंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूँ तो एक से दिड़ घंटा ठीक है अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना वो ये कहते है कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधीग एक घंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ 10 वज़े खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बच कर 20 बिनिट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं और बीच में पीना के नहीं वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में दो अन्न हैं दो अन्न माने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहू है और दूसरा चावल खा रहे हैं तो चावल और गेहू दो अन्न एक अन्न की पूरती पूरी हुई और दूसरे की शुरू होने वाली है तो बीच का जो जंग्शन पॉइंट है इस पे पानी पीना मतलब इसका सीधा है रोटी पूरी हो गई अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे हैं तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मातरा कितनी तो वो कहते हैं दो या तीन घूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्न आपने शुरू कर दिया फिर नहीं फिर तो पूरा आप भोजन ही करके उठिये अब आप भोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए तोड़ा एक दो घूट और पी लेना अब आपके मन में तरंत एक प्रशना आएगा कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर? पानी तो नहीं पीना देली गंटे तक तो नहीं पीना तो कुछ पी सकते हैं तो बागवटी जी ने तीन चीज़ें बताई है उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है कि भोजन के अंतर में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है वो है चाच वो है मठा दही का तक्रम लसी पीने के लिए नहीं कह रहे है मक्षन रह गया तो वो लसी तक्रम की बाद रहा दूसरी सबसे अच्छी चीज़ उन्होंने बताई है वो है दूद और तीसरी सबसे अच्छी चीज़ बताई है फल का रस जिस मौसम में जो फल आता है उसका रस माने मौसम के विरुद्ध के फल नहीं आज का मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पिया तो नहीं चलेगा तो आप यह कहें कि कोल्ड स्टोरिस से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस यह सर्वनाश करेगा सत्या नाश नहीं सर्वनाश करेगा अब इसमें आगे एक सूत्र है वो बहुत महर्तुका है बागवटी जी कहते है मठा या चाच का पीना दूद का पीना रस का पीना तो सुबह के भोजन के बाद जूस बागवटी जी ने नाश्टा शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है सुबह का भोजन जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है वो दुपहर को ही होते है पेट में इसी तरह हमारे शरीर में दूद का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत पढ़ती है या इंजाइम की जरूरत पढ़ती है वो सुर्यास्त के बाद ही होते है और जो रस और एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है वो सुबह ही होते है अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो स्कूल जाते हैं दूद पी कर जाते हैं तो बदल दो जूस पिला कर बेजो और आप कहेंगे जी पिएंगे नहीं आप जैसी आदट डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ समझ जाएंगे तो उनकी भी जिन्दगी में ये पर्मनेंट हो जाएगा अभी इसके आगे का सुखता है तो पानी कैसे पी है तो हमारे याँ पानी पीने के बहुत तरीके हैं लोटा मुँसे लगाया गट-गट-गट उतार लिया गिलास मुँसे लगाया गट-गट-गट उतार लिया तो बागबटी जी कहते हैं ये तरीका बिलकुल गलत है पानी पीने वो कहते हैं कि पानी को चुस्किया ले लेकर पिये जैसे आप गरम दूद पीते हैं न बागवट जी बिल्कुल उसके समकश रखते हैं अब ये क्यों? आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक एक घूट पानी उतारें गले के नीचे ये दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है क्या अंतर है? हमारे पेट में बोजन को पचाने के लिए अगनी होती है और इस अगनी को तिवर करने के लिए अमल होता है अमल, एसिड, प्राकरतिक रूप से बनता है और मुँ में चार बनता है जिसको लार कहते हैं, लार सलाइवा, सैलिवा, लार, लालारस अलग-अलग नामों से आप जानते है तो मुँ में बनती है लार, ये है चार और पेट में बनता है अमल आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं आप जानते हैं कि छार और अमल को मिलाओ तो हो जाता है न्यूट्रल और न्यूट्रल का मतलब जिसका पीएच साथ है यह जो पानी है ना पानी यह ना अमल है ना छार है यह न्यूट्रल है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि पेट आपका अकसर पानी के जैसा रहे तो पारिंटी है बिना एक भी दवा खाएक और बिना चिकिटसक के पास जाए तो वो यह कहते हैं कि गूट-गूट पिया पानी अगर सिप-सिप करके आपने पानी पिया तो ज़्यादा लार अंदर जाएगी तो अमलो को शांत करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट है तो की बात है यह सबाब के लिए वो यह कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप-सिप करके पानी पियें वो देखें जानवर कैसे पीते हैं चुडिया कैसे पानी पीते हैं चुडिया एक ड्रॉप उठाएगी फिर उसको ऐसे ऐसे मूँ में चलाएगी फिर पियेगी फिर दूसरी नहीं, कोई overweight नहीं, किसी को joint spine नहीं, किसी को कुछ नहीं, बाग भट के पक्के चेले हैं ये सब जान गुंए मनें आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये experiment शुरू किया, ये मैंने पढ़ा था 6 साल पहले, बाग भट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया तीन साल पढ़ने में लग गया और तीन साल समझने में लग गया तो आपको सुनकर हैरानी होगी हमारे जो दोस्त हैं सहयोगी हैं जिनका वजन बहुत ज़्यादा था उन्होंने पानी सिफफ करके पीना शुरू कर दिया और भोजन के डिड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू ये दो सूत्रों का ही परिनाम है कि सब के वजन पहले से आदे हो गए सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला फिर मैंने डॉक्टरों से बात की कि ये चक्कर क्या है तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है कि जो लार है ना इसकी medicinal property सबसे ज़्यादा है आपने जानवरों को देखा होगा उनको कभी भी कोई चोट लगे तो वो अपने लार से ही ठीक कर लेते हैं चाट चाट के अब वो ये कहते हैं कि भारत के वो मनुष्य या इस्तुरिया और पुरुष बहुती धुरुभागे चाली हैं जो इस लार को अंदर ले नहीं जा पाते जैसे तंबाकू खाने वाले लोग, गुठका खाने वाले लोग, मावा खाने वाले लोग थूपते ही रहते हैं उसको थूपते ही रहते हैं जिसको बनाने के लिए भगवान में एक लाख ग्रंतियां आपके मुह में दी हैं जो राद दिन आपके लिए लार बनाती हैं ये बहुत ही कीमती है इसका औशदिय गुण बहुत है और जैन दर्शन में इसको अहिंसा के तो सड़क तो खराब करते ही हैं अपने को उससे जादा खराब करते हैं तो मेरी हाथ जोड़कर विंती है कि आप मैंसे कोई लार थूकने वाला हो थूकने वाला आदमी ही यह तो बागमट्टे जी की डिक्ष्णरी में नहीं है वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो तभी बस उसके अलावा दूसरी कोई कंडिशन नहीं कि आप थूक हैं तो फिर आप कहेंगे जी पान खाएं तो पान खाने के लिए नियम बताया पान खाओ तो कत्था मत लगाओ बिना कत्थे का पान खाओ थूकने की गरज नहीं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना तो थूकना नहीं है कत्था है तो थूकना पड़ेगा कत्थे बिना ही पान खाओ पान तो पित और कफ दोनों का नाश करता है और चूना वात का नाश करता है तो वो कहते हैं कि पित और कफ का नाश कर दिया पान ने चूने ने कर दि तो बात्पित कफ्तीनों ही संतुलित हैं तो पान खाके तो जिंदगी भर नहीं रोगी नहीं सकते ठीक है? अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है बागबट जी को आ कि पानी कभी भी पीए तो ठंडा ना पीए कैसा पानी पीए जी? गुन-गुना पानी पीए कभी भी पानी की गर्मी शरीर के तापमान के उपर ना हो ऐसा पानी पीए गुन-गुना ही पानी पीए क्यों? अभी मन में प्रशनाएगा क्यों? हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं फ्रिज का पानी पीते हैं, बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं, जिसका जैसा गुण है वो ही तो करेगा न, बरफ का गुण है ठंडा करने का, तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं, तो बरफ का गुण पानी में आ गया, अब पानी आपके पेट को ठंडा करेगा, अग कभी भी थंडा पानी ना पिया, एक विशलेशन, दूसरा विशलेशन, कि अगर पानी आपने थंडा पिया, तो तुरंत पेट उस पानी को गरम करने पर लगेगा, तो पानी को गरम करने के लिए उसको अतरिक तूर्जा की जरूरत पड़ेगी, और अतरिक तूर्जा उसको रक्त मैंसे आएगी, तो शरीर के सब हिस्सों का रक्त पेट की तरफ जाएगा उसने बाकी हिस्सों में रक्त की कमी कर दी, और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे, आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे, ऐसे ही कमी आती रहे, पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रख्तकी सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बंद किया तो brain नहीं निकलते बेठे ही रहते रहना उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे संडास दिकाई एक परिशान और तरह तरह की आवाजा निकलतें फिर भी नहीं आती फिर वो गाना गाते हैं मेरे सपनों की रानी कभी आएगी वो आती नहीं है और कभी कभी जब बहुत जादा परेशान हो जाते हैं तो एक गाना गाते हैं एक बार आजा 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 भू तब भी नहीं है यह है समस्या कि जो लोग बहुत थंडा पा गई तो अगर आपकी लार्जन टेस्टाइन ऐसी हो गई तो आपकी जिंदगी भी ऐसी ही हो जाएगे फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पिये बरफ डाला हुआ पानी ना पिये आईस क्रीम कभी भी ना खाएं तो गरम भोजन और ठंडी आईस क्रीम कभी ना खाएं अक्सर मै शादियों में बरातों में जाता हूँ तो वहाँ मैंने देखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे अंत मैं आइस क्रीम जरूर खिलाएंगे सर्वनाश बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते है ना मरो तो जल्दी मर जाओ ऐसा आजकल आतित इस देश में चल रहा है पहले कहते थे अतिती देवो भवे अभी अतिती दुश्मन भव अभी चौथा सूत्र आजका आखरी सूत्र बागवटी जी कहते हैं कि सुबह का जीवन आपका जब शुरू होता है लेकिन ये लार बनने की क्रिया जादा शितिल नहीं होती है ये चालू रहती है तो रादवर आपने लार बनाई है मुँ में जगे जगे जमा है वो अंदर जाना बहुत जरूरी है क्योंकि वो बेश की उमती है तो सुबह सुबह जो लार बन रही है ये अंदर जानी ही चाहिए इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है इसी को उशा पान कहा जाता है तो सुबह उठते ही पानी पिएं कितना पिएं जी? बुज़र्गों के लिए, दो गिलास बच्चों के लिए और तीन गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए कम से कम इतना पानी पी है बागवट्टी जी ने ये जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एक आद साथ बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको डाइबिटीज है और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ तो जल्दी भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बन किया फिर मैंने का बागवट्टी जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो ला रहना उसको लगाओ तुम्हारे घाओ पे और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महीने में बिलकुल बराप